आने वाले दशक में, डिकेट में सबसे भयंकर बीमारी कोई होगी तो डिप्रेशन की होगी। और डिप्रेशन का कोई वायरस नहीं है, उसका केवल एक, कोई को नहीं मारो, हेल्पलेस, होमलेस, होपलेस। और लेटेस्ट रिपोर्ट आई है कि उसके लिए जो डिप्रेशन के लिए जो गोली दी जाती है सेरोटोनिन की, उसके कारण से और डिप्रेशन बढ़ता है क्योर होने के बजाय। हाँ बिल्कुल। बोलिए, मैं मूल प्रश्न पर वापस आता हूँ। पार्टनर दुख तब देता है जब वो दुखी होता है, और वो आपको दुख नहीं देना चाहता है, केवल मैं दुखी हूँ, तुम मुझे संभालो, ये रिक्वेस्ट उस समय वो करता है। और जहाँ विश्वास के साथ रिक्वेस्ट की जाती है, वहाँ यदि रिक्वेस्ट सुनी नहीं जाती है तो जो चोट लगती है वो बहुत भयंकर होती है। बराबर है बात की। और जहाँ बहुत गहरा विश्वास होता है और वहाँ यदि अपनी बात नहीं सुनी जाती है तो चोट और गहरी होती है। जहाँ अपना विश्वास नहीं है वहाँ यदि अपनी बात सुनी नहीं जाती है तो चोट नहीं लगती है। चोट वही लगती है कि जहाँ विश्वास है कि ये बात सुनेंगे, संभालेंगे, और वो नहीं संभालते।
बच्चे को कोई और मारे ना तो बच्चा तुरंत रोना शुरू होता है, और बच्चे को माँ मारे ना तो बच्चा तुरंत रोता नहीं, आंखें बड़ी करता है। शौक लगता है उसको कि माँ मने मारे, उसको चोट पहुंच, उसके विश्वास को चोट पहुंचती है कि जिसने दूसरों से बचाना वो मुझे मार रही है। ऐसा ही होता है। आपका शायद अनुभव होगा कि दिन भर में इनके साथ कुछ बीतता है और ये उसको सारा जज करके रखती है, संभाल कर रखती है, और आप आते हैं और आपसे वो शेयर करने लगती है, और आपको लगता है कि कटे या माथा दुखी शुरू हो गई भुन भुन। और फिर उस समय आपको ये उपदेश का डोज शुरू करते हैं, सलाह देते हैं कि थने समझने लेवन से जैन, थने ईसो ने उसो करन चे जैन, थने ईसो ने उसो करन चे जैन। इतनी अक्कल उरा कने है ना। उस समय अक्कल की जरूरत नहीं है ना, बिल्कुल जरूरत नहीं है। उस समय केवल एक बात की जरूरत है कि बड़े प्रेम से उसके दर्द को तुम सुन सको, इतनी जरूरत है, बाकी कोई जरूरत नहीं। वहां जज मत बनिए, काउंसलिंग तो भूलकर मत करिए। और सेम है वो, ध्यान में रखना, अपने अंदर का बच्चा आखिरी दम तक जिंदा रहता है। बचपना छुट जाता है लेकिन बच्चा जिंदा रहता है। बचपन में अपन जब गिरते हैं, चोट लगती है, तो पहले देखते हैं मम्मी पास में है कहीं, और मम्मी पास में नहीं होता अपन खेलने लग जाते थे, और मम्मी आने के बाद रोना शुरू करते थे। अभी बच्चे वही करते होंगे।
और मम्मी पूछती कहीं हुई हो, बोले उस समय गिरा था। अब उस समय मम्मी पूछती नहीं उस समय गिरा उस समय था तो रोता आप क्यों है। मम्मी उस समय भी उसके पीठ पर हाथ फेरती रहती है। वही बच्चा अपने अंदर जिंदा रहता है। दिन भर में कुछ भी हुआ होगा तो उस समय ये रोते नहीं है, उस समय कुछ नहीं बोलते हैं। उस व्यक्ति का इंतजार रहता है कि जो दर्द को समझ करके ले। और वो व्यक्ति भी आने के बाद कहता है कि कई भुन भुन लगा रखी रोज री माथा पीठ। तो फिर अगली तैयारी के लिए आप तैयार रहो। इतना सा लगता है, बाकी कुछ नहीं। अरे मैंने बहुत प्रैक्टिकल देखा है, बहुत कितना ही आदमी बड़ा हुआ ना, कितना ही आदमी बड़ा हुआ है, कितना ही बड़ा हुआ है। मैं बहुत सारे प्रसंग से गुजरा हुआ हूँ। जब भी आदमी की जिंदगी में दुख आता है तो उसको केवल एक स्पर्श की आवश्यकता होती है, फिर वो छोटा हो, बड़ा हो या कोई भी हो, उसको और किसी की जरूरत नहीं होती। उस समय दिमाग की तो बिल्कुल जरूरत नहीं होती। उस समय उपदेश तो फक्त आग में घीरो काम करे, उसमें कुछ जरूरत नहीं होती। Can understand? तो इस सारे अंडरस्टैंडिंग में आपने जो लिखा है उसको समझो, है ना? आपने जिस डिक्शनरी के आधार पर लिखा है उस डिक्शनरी को बाजू में रखो, और अभी जो मैंने डिक्शनरी आपको दी है उस डिक्शनरी के आधार पर, बेस पर आपने जो लिखा है उसका अर्थ लगाओ, और वो मीनिंग आपको लगता होगा तो प्रोसेस शुरू हो पाएगी। बिना उसके मीनिंग के अगली प्रोसेस शुरू नहीं होगी। प्रोसेस करनी है। तो मैं वापस एक बार पूछ रहा हूँ आपसे कि आपके साथी ने आपको दुख दिया या आपसे रिक्वेस्ट करी? रिक्वेस्ट करी। आपने जिस समय अपने पार्टनर को दुख दिया उस समय आपने दुख दिया या रिक्वेस्ट करी? रिक्वेस्ट करी। अब उस रिक्वेस्ट को अपन समझे नहीं, रिक्वेस्ट को रिस्पॉन्स नहीं दिया आपने, अब उसको समझना है।
करें प्रोसेस शुरू। होमवर्क पूरा हुआ है पक्का? देख लो एक बार, और कुछ बाकी रहा हो, नहीं रहा हो तो आ जाएगा वो याद। बैठो आमने सामने, ट्रैफिक जाम, बस कान मेरे पास, नजर सामने, नजर मेरे पास लानी नहीं और कान मेरे से छोड़ने नहीं। कान मेरे पास और बिल्कुल नजर का सामना करिए, है ना? बिल्कुल एक दूसरे की अदालत में हाजिर हो जाइए। सिंपल प्रोसेस है, बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। घूर करके मत देखना है, हाँ, तो सहज देखना है, आपके आंखों पर जोर नहीं आए और सामने वाले को भी लेशा नहीं मिल जाएगा, है ना? हाँ, सहज देखे। ओके। नमो अरिहंतानम नमो सिद्धानम नमो अरियानम नमो अध्यायनम नमो लोये सव साहुनम एसो पंच नमोकार सव पावपनासनो सव पावपनासनो नमो अरिहंतानम सव पावपनासनो नमो सिद्धानम सव पावपनासनो नमो आयरियानम सव पावपनासनो नमो वज्झायानम सव पावपनासनो नमो लोये सव साहुनम सव पावपनासनो। आग बंद, आग बंद। सहज भाव से मन में याद करिए।
जो लिखा है और उस लिखने के बाहर का भी जो याद आता हो उसको भी याद करिए। पहले पल से लेकर इस पल तक अपने पार्टनर की ओर से जो दुख मिला है उसको याद करिए। दुख शब्द वहां से हटा दीजिए। प्रार्थना आई, रिक्वेस्ट आई, जो जो आज तक आपके पार्टनर ने आपसे रिक्वेस्ट करी हो सबको याद करिए। चाहे बोल करके करी हो, चाहे एक्शन से करी हो, चाहे इमोशन से करी हो, चाहे बिहेवियर से करी हो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, जिससे भी आपको उस समय दर्द हुआ है, खुली आंख, आंख से आंख मिलाइए और बिल्कुल गहराई से अंतर्भाव से आंखों के भाषा से एक मैसेज पास करिए अपने पार्टनर के पास, जुबान से नहीं आंखों से, कि मैं तुम्हारी प्रार्थना को समझ नहीं पाया उस समय, मैंने तुम्हारी प्रार्थना को गाली समझा है, मैंने तुम्हारे रिक्वेस्ट को रिएक्शन समझा है, मेरी मिसअंडरस्टैंडिंग, मैं इस समय उसको अंडरस्टैंड करता हूँ। आंखें बंद।
रिकॉल करिए, कब कब अपने अपने साथी को गलत भाषा में रिक्वेस्ट करिए, जिसको आप लिख करके लाए हैं, टॉर्चर किया है, दुख दिया है, उसके लिए नया शब्द अपने मन में तैयार करिए। कब कब मैंने मेरा साथी समझ न सके ऐसी भाषा में रिक्वेस्ट करिए। पहले पल से इस पल तक जो जो भी है, लिखी हो न लिखी हो, इस पल भी याद आती हो तो जरूर उसको ले आइए जेहन में, अंतर्मन में उसको लाइए। एक भी प्रसंग छोड़ना मत। हाथ जोड़िए, प्रणाम के मुद्रा में हाथ जोड़िए और फील करिए, आंख खोल करके आंख से आंख मिलाते हुए महसूस करिए कि मैं यदि सही भाषा का प्रयोग करता है तो मेरा प्रभु मुझे जरूर समझ के लेता है। जिस भाषा को मेरा पार्टनर समझ सकता था उस भाषा में का प्रयोग मैंने नहीं किया है। I am sorry, उस बात के लिए मैं खमंतु में मैं क्षमा चाहता हूं। एक भी प्रसंग छोड़ना मत। ओके, आ जाइए इधर मेरी ओर। आज तारीख 10/11/2016, टाइम नोट कर लीजिए।
10/11/2016 9:35, file close, file close हुई नहीं हुई? फाइल क्लोज हुई न हुई? कोई पेपर बाकी है? और हाथ जोड़िए, मेरे साथ बोलेंगे बिल्कुल आराम से। पंच परमेष्टि परमात्मा 10/11/2016 9:35, इसके पहले की कोई भी बात इसके आगे जुबान पर नहीं आएगी। तस्भंते पडिक्कमामि निंदामि गरिहामि अपानम ओशरामि। समझ में आ गई बात? अब इसके बाद झगड़ा करो तो कोई रेफरेंस 10 तारीख के पहले का नहीं आएगा।